यह टीम लड़ना जानती है और हार कर भी जीतना जानती है। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं दिल्ली कैपिटल्स के बारे में। क्रिकेट फैंस जिस टीम को लेकर के एक हारा हुआ टीम मान चुकी है, यह टीम ने दिखा दिया कि इस टीम के पास कितना खेल बाकी है और कितना दम बाकी है। बता दें कि लखनऊ सुपर जायंट्स के घर में जाकर के दिल्ली कैपिटल्स ने क्या शानदार खेल का नमूना पेश किया है और लखनऊ को हरा दिया है। इससे पहले मैच की हम पूरी खबरों को जानें, सबसे पहले हम आपका स्वागत करते हैं हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आपको मालूम है कि हम आईपीएल के हर मुकाबले के बाद उस मैच से जुड़ी मैच की रिव्यूज आपके बीच साझा करते हैं। इसी कड़ी में हम आज के इस वीडियो में जानने वाले हैं IPL 2024 के 26वें मुकाबले के बारे में, जो कि खेला गया लखनऊ सुपर जायंट्स और दिल्ली कैपिटल्स के बीच में। बता दें कि यह मुकाबला लखनऊ के होम ग्राउंड यानी कि एकाना स्टेडियम में खेला गया। अब तक दिल्ली कैपिटल्स ने IPL 2024 में छह मुकाबले खेले हैं। इस मुकाबले में सबसे ज़्यादा चार बार हार का सामना किया है, लेकिन इसी दौरान जो दो मुकाबले दिल्ली कैपिटल्स ने जीते हैं, चाहे वह अपने घर में यानी कि होम ग्राउंड में चेन्नई सुपर किंग्स को बुला करके चेन्नई सुपर किंग्स को हार का मजा चखाया, वहीं दूसरी ओर अभी लखनऊ के होम ग्राउंड में जाकर लखनऊ को हराया। इससे बताता है, यह बताता है कि दिल्ली कैपिटल्स की टीम कितनी मजबूत है और जब वह चाहे तो वह क्या कर सकती है। और इस जीत के साथ दिल्ली कैपिटल्स ने बता दिया कि कोई भी टीम इसे कमज़ोर ना समझे, क्योंकि आने वाले दिनों में दिल्ली कैपिटल्स अपना यही खेल का नमूना पेश करने वाली है और बड़े-बड़े टीमों को IPL 2024 के इस पॉइंट टेबल्स में उनके समीकरण बिगाड़ते हुए नजर आ सकती है। तो दोस्तों चलिए बिना देरी किए हुए मुकाबले पर ही आ जाते हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि ये दोनों टीमों के बीच यानी कि लखनऊ सुपर जायंट्स और दिल्ली कैपिटल्स के बीच मुकाबला खेला गया। इस मुकाबले में लखनऊ सुपर जायंट्स ने टॉस जीती और टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। हालांकि शुरुआत ठीक-ठाक ही रही, लेकिन बीच में लगा कि लखनऊ सुपर जायंट्स का यह फैसला काफ़ी गलत साबित हुआ और टीम जिस तरह से खेल रही थी, लग रहा था कि मुश्किल से 100 का आंकड़ा या 100 के आसपास का आंकड़ा पार कर पाएगी और पूरी टीम ताश की पत्तों की तरह बिखर जाएगी। लेकिन बताएंगे आपको कि ऐसा नहीं हुआ। लास्ट में कैसे आयुष बदोनी ने पारी को संभाला और एक सम्मानजनक स्कोर तक लखनऊ की टीम को पहुंचाया। अगर लखनऊ के बैटिंग की पारी की बात कर ली जाए तो बता दें कि इस दौरान लखनऊ के जो सलामी बल्लेबाज रहे क्विंटन डिकॉक और KL Rahul, Quinton de Kock फीके साबित रहे, उन्होंने महज उन्नीस रन जोड़े और आउट हो गए। केएल राहुल भी कुछ खास प्रदर्शन नहीं कर पाए, लेकिन एक अच्छी शुरुआत टीम को दी। उन्होंने अपने बल्ले से उनचालीस रन की पारी खेली। इसके बाद देवदत्त पडिक्कल तीन रन पर चलते बने। मार्कस स्टोइनिस आठ रन बनाकर पवेलियन का रास्ता नाप लिया। वहीं निकोलस पूरन डक पर आउट हो गए। दीपक हुड्डा दस रन बनाकर आउट हो गए। इसके बाद लग रहा था कि लखनऊ की टीम अब टिक नहीं पाएगी और यह पूरी टीम लगभग 110-120 के स्कोर पर ऑल आउट हो जाएगी। लेकिन फिर एंट्री होती है आयुष बदोनी की। भले ही लखनऊ टीम यह मैच हार गई, लेकिन आयुष बदोनी को उसके इस प्रदर्शन के लिए पूरे 100 में से 100 अंक मिलने चाहिए। बता दें कि आयुष बदोनी ने इस मुकाबले में 55 रन की पारी खेली और उनका ठीक ठाक साथ दिया अरशद खान ने, जिसने आखिरी में आकर के इस मुकाबले में 20 रन बनाए। और इन दोनों खिलाड़ियों की मदद से लखनऊ की टीम आखिर आखिर में एक सौ सड़सठ रन बना पाई सात विकेट के नुकसान पर, जो कि एक सम्मानजनक स्कोर माना जा सकता है, क्योंकि जिस तरह से लखनऊ की पिच है, बड़ी स्टेडियम है, तो वहाँ पे बड़े स्कोर बनते हुए देखे भी नहीं जाते हैं। लेकिन जब लखनऊ की टीम गेंदबाजी करने आई तो उनकी उनकी गेंदबाजी कुछ खास रही नहीं, उसमें कुछ मज़ेदार रहा नहीं और लखनऊ की गेंदबाजी पूरी तरह से फ्लॉप दिखी और इसका भरपूर फायदा उठाया दिल्ली कैपिटल्स की टीम ने और यह मुकाबला दिल्ली कैपिटल्स जीत ली। हम आपको बताएंगे कि दिल्ली कैपिटल्स के किन बल्ले बल्लेबाजों ने सबसे शानदार प्रदर्शन किया। तो चलिए सीधे जान लेते हैं दिल्ली कैपिटल्स की बैटिंग के बारे में कि कैसी बैटिंग रही। तो बता दें कि सलामी बल्लेबाजी करने आए पृथ्वी शॉ और डेविड वार्नर ने पारी को संभाला, लेकिन डेविड वार्नर ज़्यादा देर तक टिक नहीं पाए और महज आठ रन बना करके अपना कैच आउट, अपना कैच दे बैठे और आउट हो गए और पवेलियन का रास्ता नाप लिया। वहीं इस मुकाबले में पृथ्वी शॉ का बल्ला फिर चला। पृथ्वी शॉ जो दिल्ली कैपिटल्स के शुरुआती तीन मुकाबले में बाहर बिठा दिए गए थे क्योंकि पिछला आईपीएल उनका अच्छा रहा नहीं था, लेकिन इस आईपीएल जब से वह टीम में शामिल किए गए हैं काफ़ी शानदार दिख रहे हैं, अच्छे लय में दिख रहे हैं। इस मुकाबले में पृथ्वी शॉ ने बत्तीस रन की पारी खेली और टीम को एक अच्छी शुरुआत दी। फिर आते हैं जैक फ्रेशर और ऋषभ पंत। सबसे पहले बात जैक फ्रेशर की कर ली जाए, इसके लिए खास ये भी है क्योंकि उनका आईपीएल डेब्यू मैच था और काफ़ी कम उम्र के 22 वर्षीय खिलाड़ी हैं, अभी तक वह इंटरनेशनल मैच नहीं खेले खेले हैं। यह खिलाड़ी ऑस्ट्रेलिया से आता है, अभी तक ऑस्ट्रेलिया में ग्रुप ए के मुकाबले खेले हुए हैं। बीबीएल में भी इस खिलाड़ी ने काफ़ी शानदार प्रदर्शन करके दिखाया है। ऐसे में उनका यह आईपीएल का पहला ही मैच काफ़ी शानदार रहा और शतकीय पारी खेली। उन्हीं के पारी के दम पर दिल्ली कैपिटल्स ने यह मुकाबला जीता और कहीं ना कहीं उनकी पारी के बाद से यह डिसाइड हो गया था कि दिल्ली कैपिटल्स यह मुकाबला जीतने जा रही है और उनका साथ बखूबी ऋषभ पंत ने दिया। वहीं दोनों खिलाड़ियों की बात कर ली जाए तो बता दें कि जैक फ्रेशर ने इस मुकाबले में 55 रन की पारी खेली और टीम को लगभग जीत की दहलीज पर ला करके खड़ा कर दिया और उनका साथ दिया ऋषभ पंत ने। ऋषभ पंत भी पीछे नहीं रहे, उन्होंने इस मुकाबले में 41 रन जोड़े। हालांकि ऋषभ पंत इस मुकाबले में अर्धशतक जड़ सकते थे, लेकिन ऋषभ पंत की गलती हो गई। जब एक गेंद उनके पास आया तो वो गलती से खुद ही के बैट से स्टंप पर मार बैठे, नतीजतन ऋषभ पंत को पवेलियन जाना पड़ना पड़ा और वह आउट हो गए। इसके बाद फिर ट्रिस्टन स्टब्स आते हैं और फिर शाई होप आते हैं। बता दें कि ट्रिस्टन स्टब्स अपनी अपनी टीम के लिए पंद्रह रन जोड़ते हैं, शाई होप ग्यारह रन जोड़ते हैं। लगभग औपचारिकता ही, ही बाकी रह जाती है क्योंकि अच्छे खासे बॉल्स रहते हैं पूरी टीम के पास, विकेट भी हाथ में होता है और कम रन बचे होते हैं। ऐसे में आसानी से यह मुकाबला दिल्ली कैपिटल्स जीत जाती है। दिल्ली कैपिटल्स 170 रन चार विकेट के नुकसान पर बनाती है और महज 18 ओवर एक बॉल में ही यह मुकाबला अपने नाम कर लेती है। ऐसे में दिल्ली कैपिटल्स को जो विपक्षी टीमें कमजोर समझ रही होंगी, उसके लिए दिल्ली कैपिटल्स ने इस जीत के साथ एक संकेत दे दिया है कि उन्हें कोई भी टीम कमजोर न समझे, क्योंकि जिस दम के साथ और जिस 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 तरह से दिल्ली कैपिटल्स ने यह पारी खेली है और यह मुकाबला जीता है, दिल्ली कैपिटल्स यकीनन आने वाले दिनों में आईपीएल में दिखा सकती है कि वह कैसे टीमों को हराने वाली है या एक नई समीकरण आईपीएल के पॉइंट टेबल में देखने को मिलेगा, जिस तरह से दिल्ली कैपिटल्स का प्रदर्शन देखा जा रहा है। खैर, आपको क्या लगता है कि दिल्ली कैपिटल्स जिस तरह से मुकाबले खेल रही है, यह प्लेऑफ तक का सफर कर पाएगी या नहीं? अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही हम आपके लिए इस तरह की वीडियो हर रोज बनाते रहते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में अपना प्यार दें। आपके लाइक और कमेंट से यूट्यूब के एल्गोरिदम में बदलाव होता है और हमारी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक देखी जाती है। कल मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया।